नमस्कार दोस्तों, VLE society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, आपने जो है AePS का काम CSC के माध्यम से करना चाहते हैं या कर रहे हैं, तो ऐसे में दोस्तों आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, बहुत अच्छी खबर है कि DIGIPay का जो नया वाला AePS पोर्टल है वो आज की डेट में सारे VLE भाइयों के लिए ओपन कर दिया गया है। काफ़ी दोस्तों का इससे पहले DIGIPay का पोर्टल जो था वो बंद हो गया था, उसके लिए डिस्ट्रिक्ट मैनेजर वगैरह को जो है बुला के वेरिफिकेशन वगैरह कराना पड़ रहा था, लेकिन अभी ये वेब वाला पोर्टल जो है सारे CSC VLE के लिए ओपन हो गया है। यानी कि अगर आपके पास में एक CSC ID है तो आप यहाँ पे कैश विड्रॉल कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट, बैलेंस इंक्वायरी, सारे के सारे बैंक के अकाउंट्स के माध्यम से कर सकते हो, किसी भी बैंक का अकाउंट हो, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले पोर्टल को कैसे एक्सेस करना है और इस वाले पोर्टल को चलाने के लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं CSC की तरफ से, वो सारा सब कुछ मैं इस वीडियो में कवर करूंगा ताकि आगे चल के आपको कोई दिक्कत ना हो। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। VLE society मोबाइल ऐप पे नहीं है तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा, यहाँ पे आप बिल्कुल फ्री में भी हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले बात कर लेता हूँ कि ये वाला पोर्टल आपको कैसे एक्सेस होगा, उसके बाद हम बात करेंगे कि इसमें क्या-क्या कंडीशंस हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और किस तरीके से इसको यूज़ करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना DIGIPay का आईडी लॉगिन करने के लिए क्या करना है, लॉगिन पे जाना है। इस लिंक पे जाने के बाद मैं लिंक दे दूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाने के बाद आपको अपना CSC ID password डाल के आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही आपके सामने आएगा कि किस तरीके से आप इसको वेरीफाई करना चाहते हैं। तो आपका जो भी नंबर लगा हुआ है उस पर ओटीपी ले सकते हैं, ईमेल पे ओटीपी ले सकते हैं, या फिर आप इसमें एक ऑथेंटिकेटर ऐप भी ऐड कर सकते हैं जिसके माध्यम से आप इसमें जो है ओटीपी प्राप्त कर सकते हैं। तो अभी मैं मोबाइल का चयन करता हूं और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देता हूं। उसके बाद आपके नंबर पे जो भी ओटीपी आता है वो डाल के आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके सामने देखिए यहाँ पे DIGIPay का डैशबोर्ड है वो खुल के आ जाएगा, जहाँ पे आपको cash withdrawal, mini statement, balance inquiry, ये सारा सब कुछ ऑप्शन तो मिलता है। प्लस यहाँ पे आपको डिजिटल सेवा पोर्टल को वैलेट टॉपअप करने का ऑप्शन मिल जाता है, लॉग्स देख सकते हैं, पासबुक देख सकते हैं, एनालिटिक देख सकते हैं, रजिस्टर्ड डिवाइसेस देख सकते हैं, डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बिजली bill, telephone bill, water bill, ये सारा सब कुछ कर सकते हैं, ट्रैवल की सर्विसेज बुक कर सकते हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज में भी आप बहुत सारा काम कर सकते हैं और यहाँ पे पैन कार्ड वगैरह के जो भी सर्विस है ये सारा सब कुछ कर सकते हैं। इसके बारे में अलग से बता चुका हूँ, बाकी अभी इसमें डिटेल से बात करेंगे। लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूँ कि इस पोर्टल पर काम करने के लिए आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, क्या-क्या महत्वपूर्ण है, ताकि आपको आगे चल के कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कि सभी VLE को सूचित किया जाता है AePS कार्य को अब पूरी गंभीरता और ईमानदारी के साथ करना होगा। बहुत सारी जगह फ्रॉड ट्रांजैक्शन कार्य को देखा गया है। एनपीसीआई के द्वारा काफ़ी सख्त नियम AePS कार्य हेतु लागू कर दिया गया है। इसके लिए हम सभी को इस नियम के अंतर्गत AePS कार्य करना होगा और जो नहीं करेंगे उनको कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा, ठीक है, जिसके लिए वो स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है ये जानना बहुत ज़रूरी है।
AePS कार्य करने हो सबसे पहले स्वयं की मानसिकता को एनपीसीआई के द्वारा बनाए गए नियमों के तहत तैयार करना होगा। स्पष्ट पारदर्शिता और गंभीरता के साथ में AePS कार्य करना होगा। जमा निकासी या सभी तरह के AEPS, micro ATM, domestic money transfer, deposit के लेन देन के रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए आपको रजिस्टर रखना होगा, जिसमें आपको हर एक ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड चाहे सक्सेस हो या फेल्ड उसमें लिखना होगा, ठीक है। तो ये रजिस्टर आप कैसे बनाओगे, किस तरीके का रजिस्टर होगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पे आपको hellokart.com की वेबसाइट पे ले आया हूँ। डायरेक्टली आप इस पर भी जा सकते हो और वहाँ पे जाओगे तो आपको देखो यहाँ पे DIGIPay का एक रजिस्टर देखने को मिल जाएगा CSC banking transaction register के अंडर में। तो यहाँ पे आप जब जाओगे तो यहाँ पे DIGIPay का जो एक रजिस्टर है वो आप देख लेना। और यहाँ पे आप चाहो तो ये जो कॉलम बने हुए हैं इस तरीके का आप अपना रजिस्टर पे भी कॉलम बना सकते हो पटरी से लाइन खींच करके स्केल से। और अगर आप नहीं बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको ये जो है दो सौ उनचास रुपये का रजिस्टर मिल जाता है, जिसको यहाँ पे बाय now कर सकते हो। तो सेवन डेज़ के भीतर आपके यहाँ पे आ जाता है। इस वाले रजिस्टर में ये सारे कॉलम बने होते हैं, जो जो चीज़ें आपको इसमें रिकॉर्ड करनी होती है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि चाहे सक्सेस हो चाहे फेल्ड हो, दोनों का ट्रांजेक्शन आपको लिखना होता है। हर ट्रांजैक्शन के लिए ग्राहक का नाम, आधार संख्या, मोबाइल नंबर, बैंक का नाम, राशि, आरआरएन नंबर, ट्रांजैक्शन स्टेटस और कस्टमर का सिग्नेचर या अंगूठा अनिवार्य रूप से लेना चाहिए। जो ग्राहक सिग्नेचर कर सकते हैं उनसे एक सिग्नेचर करने को बोले और जो अंगूठा नहीं दे पाएंगे वो अंगूठा लगाएं, ठीक है। यानी कि जो सिग्नेचर नहीं कर पाएंगे वो अंगूठा देंगे, ठीक है। अगर कोई कस्टमर इन सभी नियमों का पालन करने में आपका सहयोग नहीं करता है तो उनका कार्य करने से परहेज करें। यानी कि अगर आपके पास कोई कस्टमर आता है, बोलता है ये सब नहीं करेंगे, तो आप उसका काम मत करिए, यानी कि पैसे वैसे निकाल के उसको मत दीजिए, अन्यथा आप समस्या में आ जाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या है कि एक बात एकदम स्पष्ट है, एनपीसीआई के AePS रूल के साथ हम सभी को कार्य करना है और अगर कोई VLE इन नियमों का पालन नहीं करेंगे और कोई समस्या उत्पन्न होती है तो उनकी कोई समस्या को देखा नहीं जाएगा और सेंटर विजिट के दौरान भी अगर नियम का पालन करते हुए नहीं पाए गए तो उनका पेनाल्टी के साथ AePS हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा। हम आपको भी याद दिलाना चाहेंगे कि निम्नलिखित कथन के अनुसार अपनाकर आप समझते हैं और सहमत हैं कि निर्देशों का पालन करने से आपकी आईडी और आपके ग्राहकों की लेन देन की सुरक्षा सुनिश्चित होगी। सबसे इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पे है, इस वाले नए वाले पोर्टल में या किसी भी बैंक के साथ में आप काम कर रहे हैं, वहाँ पे आपको एक ही पोर्टल का उपयोग करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको कई सारे पोर्टल एक साथ नहीं चलाने हैं। आयरिस उपकरणों को प्राथमिकता दें, यानी कि फिंगरप्रिंट स्कैन करने के लिए जो बायोमेट्रिक डिवाइस होती है उसमें कोशिश करें कि आयरिस स्कैनर जो है आप जो है यूज़ करें, उससे जो है सक्सेस रेट ज़्यादा होता है, डिस्प्यूट कम होता है। एक पोर्टल पर एक ही डिवाइस का उपयोग करें। मान लेते हैं वैसे तो आपको एक ही पोर्टल यूज़ करना है, लेकिन आप DIGIPay भी चला रहे हो, बैंकिंग का AePS भी चला रहे हो या फिर किसी और बैंक का आपने पोर्टल ले रखा है, तो हर पोर्टल के लिए आपको अलग फिंगरप्रिंट डिवाइस लेना है। क्योंकि अब AePS के जो रूल्स हैं उनके अनुसार एक वेंडर के साथ में यानी कि एक पोर्टल के साथ में वो लोग एक फिंगरप्रिंट को मैप कर रहे हैं, जहां पे जब दूसरा कोई फिंगरप्रिंट आता है दूसरे पोर्टल पे सेम सीरियल नंबर के साथ में, तो वहाँ पे वो चीज़ सस्पेक्ट में आ जाता है। तो देखो यहाँ पे रजिस्टर्ड डिवाइसेस का भी ऑप्शन दे दिया गया है, जहाँ पे आप जो है अपनी जो भी डिवाइस चलाते हो उसको अपने CSC ID के साथ में रजिस्टर कर दोगे तो वो वाली आपके साथ में लिंक रहेगी, ठीक है। तो ये कुछ रूल थे आपको, और अगर आपने रजिस्टर नहीं बना रखा है तो लिंक दे दिया है, वहाँ से ज़रूर करिएगा। और अगर इसको लेकर कोई डाउट है, कुछ आप पूछना चाहते हैं तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से भी पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझसे VLE society mobile app पे वीडियो के नीचे कमेंट करके भी जुड़ सकते हैं। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।